दोस्तों, आज की इस video में हम आपको दो बातों की complete information देंगे। पहली बात ये कि आप bank में manager kaise bane सकते हैं और दूसरी बात ये कि आप bank में प्रोबेशनरी ऑफिसर, bank po kaise bane सकते हैं। एक छोटी सी information और होगी साथ में कि सरकारी bank में बनना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा और प्राइवेट bank में अगर बनना चाहते हैं तो क्या करना होगा। Bank सरकारी हो या प्राइवेट, आप किसी भी bank में जॉब करते हो, आप भारत की इकोनॉमी को सपोर्ट करते हैं, आप इकोनॉमी से जुड़े हुए होते हैं। तो चलिए समझते हैं कि bank manager बनने के लिए कितनी पढ़ाई की ज़रूरत है, bank पी ओ बनने के लिए कितनी पढ़ाई की ज़रूरत है, कितने नंबर चाहिए होते हैं, फॉर्म कब भरा जाता है, कब फॉर्म निकलते हैं, एग्ज़ाम कौन लेता है, परीक्षा कितने नंबर की होती है, परीक्षा में पढ़ना क्या-क्या होता है, सिलेबस क्या है, पैसे कितने लगते हैं, फीस कितनी भरनी होती है, सैलरी आपको कितनी मिलेगी सरकारी bank में, प्राइवेट bank में, दोनों का, bank पी ओ की अलग, बैंक मैनेजर की अलग, यानी complete information आपको दोनों की मिलेगी। लास्ट तक video को ध्यान से देखते रहिए, सुनते रहिए, समझते रहिए, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपकी नॉलेज कम रहे और आप कम नॉलेज की वजह से गलत ट्रैक पर चले जाएं और आप गलत रास्ते पर भागते रहें, मेहनत करते रहें और फ़ायदा कोई ना हो। हम ऐसा नहीं चाहते। तो चलिए पहले शुरुआत करते हैं और समझ लेते हैं, उसके बाद बाकी बात करेंगे। पहले समझते हैं bank पी ओ के बारे में। सबसे पहले समझिए अपनी एज के बारे में। आपकी एज क्या है पहले ये देखिए। अगर आपकी उम्र 21 साल से 30 साल के बीच में, यानी अगर आप 21 साल के हैं, 22 साल के हैं, 23 साल के हैं, 24 साल, 25 साल, 26, 27, 28, 29 या 30, 21 साल से लेकर 30 साल तक की उम्र अगर आपकी है तो आप bank पी ओ का फॉर्म भर सकते हैं, आप bank पी ओ बन सकते हैं। लेकिन अगर आप आरक्षित वर्ग से आते हैं, रिजर्व कैटेगरी से, तो आपको उम्र में छूट भी मिलती है। चलिए अब पहले समझ लेते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में, उसके बाद बात करेंगे कितनी पढ़ाई की ज़रूरत होती है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। एग्जाम पैटर्न की अगर बात करें तो तीन स्टेप में आपका एग्जाम होता है। एक प्रीलिम्स एग्जाम यानी प्रारंभिक परीक्षा, उसके बाद मेंस एग्जाम मुख्य परीक्षा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, साक्षात्कार। प्रारंभिक परीक्षा प्रीलिम्स एग्जाम, रीजनिंग के 35 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, 35 नंबर के। मात्रात्मक योग्यता न्यूमेरिकल एबिलिटी जिसे कहते हैं, 35 सवाल इसके भी आते हैं 35 नंबर के। और अंग्रेजी भाषा इंग्लिश लैंग्वेज के 30 क्वेश्चन आते हैं 30 नंबर के। टोटल 100 क्वेश्चन हो गए, 100 नंबर के होते हैं। एक घंटे का आपको समय मिलता है, एक घंटे में आपको ये बताना होता है। अभी मेंस एग्जाम का टॉपिक समझ लीजिए, उसके बाद आपको बताएंगे कि कौन सा टॉपिक पढ़ना होता है, रीजनिंग में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, इंग्लिश में क्या पढ़ना है, कंप्यूटर में क्या पढ़ना है।
पहले मेंस एग्जाम समझिए। मेंस एग्जाम में रीजनिंग और कंप्यूटर 45 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 60 अंक का होगा और 60 मिनट का आपको समय मिलेगा। सामान्य ज्ञान और बैंकिंग ज्ञान 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 40 नंबर का होगा, 35 मिनट का आपको टाइम मिलता है। इंग्लिश लैंग्वेज के 35 सवाल पूछे जाएंगे, 40 नंबर के होंगे, 40 मिनट का आपको समय मिलेगा। डाटा विश्लेषण और व्याख्या 35 सवाल, 60 नंबर के, 45 मिनट का समय। अंग्रेजी भाषा में पत्र लेखन और निबंध दो क्वेश्चन, 60 नंबर के, 30 मिनट का आपको समय मिलेगा। आगे और इन्फॉर्मेशन आपको दे उससे पहले ये भी ध्यान रखिएगा कि नेगेटिव मार्किंग होती है इसमें, इसलिए एग्जाम में ध्यान से लिखना चाहिए, सही जवाब लिखना चाहिए, जितना पता हो उतना लिखना चाहिए। जो बच्चे मेंस एग्जाम पास कर लेते हैं उन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। आगे सिलेबस की डिटेल और ज़्यादा बताएं उससे पहले क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। आपकी पढ़ाई ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। दोस्तों, बहुत से बच्चों के दिमाग में एक सवाल होता है, उनके मन में ये अफवाह बिठा दी जाती है कि कॉमर्स वाले बच्चे ही बैंकिंग का फॉर्म भरते हैं, वही एग्जाम क्वालिफाई करते हैं, वही भर सकते हैं। ये गलत अफवाह है, पता नहीं कैसे मार्केट में ये चल गई और बहुत से बच्चे सवाल करते हैं, उनके दिमाग में ये बैठा रहता है कि जो अकाउंट पढ़ते हैं, जो कॉमर्स साइड से पढ़े हैं, सिर्फ वही बैंक में नौकरी कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता। इस बात को अपने दिमाग से निकाल दीजिए। अगर आपने आर्ट्स से पढ़ाई करी है, आपने बीए किया है, आपने बीएससी किया है, आपने बीकॉम किया है, बीबीए किया है, कुछ भी डिग्री आपके पास यदि है जो आपको ग्रेजुएट बनाती हो। ग्रेजुएशन क्या है? बहुत छोटा सा सवाल है लेकिन कुछ बच्चे पूछ लेते हैं। ग्रेजुएशन बारहवीं कक्षा के बाद आप तीन साल की डिग्री करते हैं, BA, BCom, BSc, BBA, BTM, BA mass com, इस तरह की जो डिग्री होती है उसे ग्रेजुएशन डिग्री कहा जाता है। पढ़ना क्या क्या है? रीजनिंग में आपको लॉजिकल रीजनिंग पढ़नी है, उसमें blood relation, seating arrangement, coding decoding इत्यादि से जुड़े सवाल पूछे जाते हैं। अंग्रेजी में, इंग्लिश में अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तरह ही इंग्लिश पूछी जाती है। इसमें आपको grammar, vocabulary, fill in the blanks यानी खाली स्थान भरो, व्याख्यान, सेंटेंस बनाना, मुहावरे, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, टेंस इत्यादि सब पूछा जाता है। मात्रात्मक योग्यता, मैथ, मैथ में क्या क्या पढ़ना है, इसमें पाई चार्ट, डेटा, सारणीकरण, वर्गमूल, घनमूल, पार्टनरशिप, साझेदारी अनुपात, समानुपात, रेशो, प्रोपोर्शन, लाभ हानि, सरल ब्याज, कंपाउंड इंटरेस्ट, दूरी, नंबर सिस्टम, ये सारे क्वेश्चन आते हैं। ये शॉर्टकट हम आपको बता रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम आपको डिटेल में बताएं कि क्या-क्या पढ़ना है तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिए। अगर आप कमेंट में लिखकर बताएंगे कि आपको ज़रूरत है तो हम डिटेल सिलेबस आपको प्रोवाइड करवा देंगे कि क्या-क्या पढ़ना है। जर्नल नॉलेज के भी सवाल आते हैं।
इसमें ज़्यादातर करंट अफेयर्स आते हैं, Indian economy, international economy, UNO, marketing, भारतीय संविधान, अवार्ड, सम्मान, खेल, फाइनेंस इत्यादि से जुड़े सवाल पूछे जाते हैं। करंट अफेयर किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए ज़रूरी होता है। यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस का एग्जाम पास करने के लिए भी करंट अफेयर ज़रूरी होता है। और करंट अफेयर को तैयार करने का सबसे अच्छा तरीका होता है अखबार। लेकिन करंट अफेयर में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये नहीं पता, आप अपने सिलेबस से जुड़ा हुआ करंट अफेयर नहीं पढ़ रहे, तो आप बहुत सारा करंट अफेयर पढ़ते रहेंगे, उसका कोई फायदा नहीं होगा। क्योंकि करंट अफेयर्स आप देखिए कम थोड़ी ना है, बहुत ज़्यादा है। करंट अफेयर का सिलेबस अनलिमिटेड आप कह सकते हैं। उसमें से आपको अपने मतलब की चीज़ खींचकर, अपने सिलेबस से जुड़ी चीज़ खींचकर आपको पढ़नी है। यूं तो यूट्यूब पर बहुत सी वीडियो आपको करंट अफेयर्स की मिल जाएंगी। उनका काम होता है डेली करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड कर देना। स्टूडेंट से उन्हें कोई मतलब नहीं होता किस सिलेबस से जुड़ा है। हमने बहुत सी वीडियो देखी है, बताते ही नहीं, पता ही नहीं चलता स्टूडेंट को कि कौन से सिलेबस से जुड़ा हुआ कौन सा क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन कौन से टॉपिक को कवर करता है, इससे उन्हें कोई मतलब नहीं है। और स्टूडेंट सारे क्वेश्चन याद करने लग जाते हैं, रटने लग जाते हैं, उससे फ़ायदा नहीं होगा। बहुत सारा आपके पास सिलेबस इकट्ठा हो जाएगा और उसमें से एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो गनीमत मानो। आपको क्या पढ़ना है ये पता होने से ज़्यादा क्या नहीं पढ़ना ये पता होना ज़रूरी है, और ये आप तभी सीख पाएंगे जब आप अपने सिलेबस को अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे। इसलिए हमने सोचा है कि स्टूडेंट के लिए करंट अफेयर्स हम प्रोवाइड करवाएंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग। उसमें आपको बताया जाएगा कि कौन सा सवाल, कौन सा क्वेश्चन कौन से टॉपिक को कवर करता है, कौन सा बैंकिंग के लिए ज़रूरी है, कौन सा रेलवे के लिए, कौन सा यूपीएससी के लिए। तो अगर आप हमसे करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, रेड कलर में, साथ में घंटी का बटन आएगा उसे ज़रूर दबाइएगा, ऑल नोटिफिकेशन सबसे ऊपर वाला बटन दबा लीजिएगा। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम से भी आप जुड़ जाइए ताकि आप अपडेट होते रहें। बैंक पीओ का फॉर्म हर साल निकलता है, आईबीपीएस के थ्रू आप फॉर्म भरते हैं। आईबीपीएस बैंक पीओ का एग्जाम लेती है और एसबीआई अपने लेवल पर एग्जाम कराती है। तो दो आपको संस्थाएं मिलेंगी, आईबीपीएस और एसबीआई। बैंक पीओ का काम क्या होता है? बैंक पीओ ग्राहकों की सुविधाओं का ध्यान रखता है, बैंकिंग सुविधाएं सारी, एटीएम कार्ड, चेकबुक, पासबुक, मतलब आप यूं समझ सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर होता है बैंक पीओ। वीडियो लगता है बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए आपको शॉर्टकट में बताते हैं फटाफट। बैंक पीओ का काम सारे ही काम करने होते हैं, प्रोबेशनरी टाइम तक अलग अलग फील्ड के काम करवाए जाते हैं ताकि आप बैंक प्रणाली को अच्छे से समझ लें। एक तरह से आप ये मानिए असिस्टेंट मैनेजर होता है। अगर आप बैंक मैनेजर बनना चाहते हैं तो उसके लिए दो रास्ते आपके पास हैं। एक, आप बैंक पीओ बन जाइए। पीओ बनने के बाद आपका प्रमोशन होगा, प्रमोशन के लिए एग्ज़ाम देना होता है, आपकी क्वालिटी देखी जाती है, उसके बाद आप प्रमोट होकर बैंक मैनेजर बन जाते हैं। दूसरा प्रोसेस सेम होता है, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हो तो और ज़्यादा अच्छी बात है, जितनी ज़्यादा क्वालिफिकेशन होगी प्रमोट होने के चांस उतने ज़्यादा रहते हैं।
ग्रेजुएशन में आपके 60 प्रतिशत अंक कम से कम होने चाहिए। बैंक मैनेजर की पोस्ट के लिए आप फॉर्म अप्लाई कीजिए, उसके बाद आपकी प्रीलिम्स एग्जाम, फिर मेंस एग्जाम, फिर इंटरव्यू, उसके बाद ग्रुप डिस्कशन, ये भी बैंक मैनेजर के लिए देना होगा। उसके बाद आप बैंक मैनेजर बन जाते हैं। तो ये है complete information. Video 10 मिनट से ज़्यादा लंबी ना हो, इसके लिए हम वीडियो को यहीं रोकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट कीजिए, हम आपके कमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं। कमेंट में आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। सीखते रहिए, सिखाते रहिए और जुड़े रहिए आरजेएम शिक्षा के साथ। धन्यवाद।